दोस्तों, अभी 25 मार्च को दिल्ली में शाहपुर जाट एरिया में पुराने शिव मंदिर में एक शिरडी वाले Sai baba की मूर्ति को तोड़कर उखाड़ दिया गया और वहाँ गणेश जी की मूर्ति को प्रस्थापित कर दिया गया। जिन लोगों ने इस मूर्ति को तोड़ा उखाड़ा, उन्होंने कहा ये तो एक मुसलमान था जो 1908 में मर गया, ये तो एक जिहादी था, इसकी मूर्ति की इस हिंदू मंदिर में कोई जगह नहीं है। और इस प्रकार की घटनाएं उत्तर प्रदेश में और भी होती रही हैं। ये जिन लोगों ने इस मूर्ति को तोड़ा निकाला वो यति नरसिंहानंद जी के फॉलोअर्स हैं, मानने वाले हैं। ये जो यति नरसिंहानंद हैं ये उत्तर प्रदेश के ही गाज़ियाबाद में दसना देवी मंदिर के महंत हैं। उस मंदिर के सामने लिखा हुआ है मुसलमानों को यहाँ प्रवेश नहीं है। उसी मंदिर के पास वो घटना हुई जहाँ आसिफ नाम का एक चौदह साल का नौजवान वहाँ पानी पीने गया और उसे बहुत बेरहमी से वहाँ पीटा गया। अब इसी के साथ एक और घटना जुड़ी है जहाँ एक तरफ शिरडी वाले Sai baba की मूर्ति को तोड़कर निकाला गया, तो कई लोग, कई हिंदू जो शिरडी वाले Sai baba को मानते हैं, उन्होंने इसके खिलाफ शिकायत दर्ज की है। वैसे ही चौदह साल के आसिफ नाम के लड़के पर लड़के को जो मारा गया उसके खिलाफ भी citizens for justice and peace ने चाइल्ड राइट्स कमीशन के पास एक कंप्लेन दर्ज की है। तो ये जो घटनाएं हो रही हैं उससे हम क्या समझते हैं? वैसे तो देखा जाए तो जो शिरडी वाले Sai baba हैं, ये बात बिल्कुल निश्चित निर्विवाद है कि महाराष्ट्र में हिंदू मुसलमान दोनों उन्हें बहुत ऊंचे दर्जे का संत मानते हैं और शिरडी एक तीर्थ स्थान बन गया है जहां बहुत सारी सुविधाएं इसलिए उपलब्ध कराई जाई गई हैं कि वहाँ हिंदू मुसलमान दोनों आते हैं। और जहाँ तक शिरडी वाले Sai baba का सवाल है, अब ये बात तो निश्चित है कि वो उनका जो जन्म आ, कई लोगों की मान्यता के अनुसार एक मुसलमान परिवार में हुआ, पर उनका जो जीवन था वो एक मिला जुला जीवन था और वो हमेशा जो बात करते थे वो हिंदू मुसलमान के परे बात करते थे, जातिवाद के परे बात करते थे, रिलीजन और कास्ट के भेदभाव को वो नहीं मानते थे। और इसी के साथ साथ ये बड़ी मज़ेदार बात है कि वो जिस मस्जिद में रहते थे उस मस्जिद का नाम द्वारकामयी मस्जिद था।
द्वारकामाई मस्जिद और ये शिरडी वाले sai baba, इनको मानने वाले हिंदू मुसलमान, उन पर बहुत लोकप्रिय फिल्में भी बनी हैं और वहाँ श्रद्धालु लोग जाकर दान भी देते हैं और बहुत बड़ा एक संग्रह वहाँ होता है। खैर, तो ये जो sai baba थे उनकी खासियत ये है कि वो एक ऐसा कहते थे कि भौतिक चीज़ों से आकर्षण के बदले अपने आप को समझने की कोशिश करो। उन्होंने ज़्यादातर मानवता से प्रेम के मूल्यों पर जोर दिया और एक बात कही जो हिंदू मुसलमान को जोड़ने वाली थी, वो ये थी कि उनका एक बहुत प्रसिद्ध वाक्य है जो यहाँ आपको बम्बई की बहुत सारी कार और व्हीकल्स के पीछे लिखा हुआ मिलता है, सबका मालिक एक, यानी जो अल्लाह है, जो ईश्वर है, वो एक ही है जो हिंदू मुसलमान इन दोनों का मालिक है। तो खैर, अब कुछ लोग जो विवाद खड़ा कर रहे हैं कि ये sai baba चांद खान थे, ये एक पिंडेर पिंडारी लुटेरे थे, जो जिहादी थे और इनकी कोई जगह नहीं है। ऐसा ही 2014 में भी एक धर्म संसद ने इसी प्रकार का एक रेजोल्यूशन पास किया था, एक प्रस्ताव रखा था कि sai baba को की पूजा नहीं की जाना चाहिए। और वैसे तो जहाँ तक हिंदू धर्म का सवाल है, हिंदू धर्म की यही विशेषता है कि ये बहुत विविधतापूर्ण धर्म है और ये विविधतापूर्ण धर्म में आपको ऐसे प्रभाव मिलेंगे जहाँ शिरडी जैसे संत को भी पूजा जाता है, राजस्थान में रामदेव बाबा पीर की भी पूजा की जाती है, वो मुसलमानों द्वारा भी, हिंदुओं द्वारा भी। और यहाँ तक कि अभी तो सबरीमाला के बारे में आपने बहुत बड़ा विवाद सुना होगा। केरल में जो सबरीमाला का मंदिर है वहाँ कितनी तपस्या से लोग जाते हैं, वो एक अलग विवाद है। पर सबरीमाला के मंदिर के बारे में भी एक बहुत प्यारी बात आपको बताना चाहता हूँ कि जो लोग भी सबरीमाला के मंदिर पे जाते हैं, सबसे पहले वहाँ वो सेंट सेबास्टियन के चर्च पे जाकर पुजारी का आशीर्वाद लेते हैं, फिर वावर की मस्जिद में जाते हैं और उसके बाद जाकर सबरीमाला भगवान को मिलते हैं। तो ये जो इस प्रकार की आस्थाएं हैं ये पूरे भारत में बिखरी हुई हैं और इसका उदाहरण जहां आप देखिए, अभी बंगाल में चुनाव हो रहे हैं वो एक अलग मामला है, पर बंगाल में एक जो गायक होते हैं बाउल सिंगर्स, बाउल जो गीत जो कहा जाते हैं, वो भी इसी मिश्र परंपरा से आते हैं। आसाम में भी शंकर देव और अजान पीर ये दो बहुत लोकप्रिय हैं, जो एक हिंदू परंपरा से आता है, एक इस्लामिक परंपरा से आता है। कश्मीर में देखिए तो लाल देड़ एक बहुत महत्वपूर्ण व्यक्तित्व है। और उसी के साथ साथ नुंद ऋषि, जिनको नूरुद्दीन नूरानी के रूप में भी जाना जाता है ज़्यादा लोकप्रिय तरीके से, वो भी बहुत लोकप्रिय हैं। तो भारत की इतनी प्यारी विविधता है, जहाँ हिंदू मुसलमान के मेल जोल की इतनी प्यारी प्यारी बातें हैं, उस स्थान पर हिंदू धर्म में इस प्रकार की एक संकीर्णता लाना कि ये sai baba तो भाई एक मुसलमान जन्मे थे तो उनको एक हिंदू मंदिर में क्यों रखा जाए, यही तो खैर खासियत है हिंदू धर्म की, जिसके कारण देश के अलग अलग लोग एक दूसरे के साथ सदियों से प्रेम मोहब्बत से रहते आए हैं। अब हमारे सबसे महान संतों में से एक संत कबीर को ही देखिए। संत कबीर का भी जन्म शायद एक मुस्लिम मुस्लिम परिवार में हुआ था, उसके बारे में किंवदंतियाँ हैं, पर ये कई लोगों का निश्चित मत है कि उनका जन्म एक मुस्लिम परिवार में हुआ था और उन्होंने बाद में गुरु रामानंद के पास जाकर दीक्षा ली और उसके बाद उन्होंने जो साहित्य का सृजन किया उसका कोई जोड़ भारतीय समाज में नहीं मिलता। उनकी भाषा, उनकी लेखनी में खास दो चीज़ों पे महत्व था। एक, कर्मकांड का विरोध, धर्म गुरुओं का विरोध। एक तरफ हिंदू धर्म गुरुओं का विरोध करते थे जो पाखंड को बढ़ावा देते थे, दूसरी तरफ मुल्ला मौलाना का भी विरोध करते थे जो भी केवल कर्मकांड के आधार पे धर्म को देखते हैं। तो कर्मकांड से अलग धर्म की परिभाषा प्रेम की, और इसलिए संत कबीर का वो दोहा तो हमेशा के लिए अमर रहेगा। पोथी पढ़ पढ़ जगमुआ, पंडित भया न कोय, ढाई आखर प्रेम के पढ़े सो पंडित होए। तो ये जो संत कबीर ने बात कही वो बात सूफी संतों पे भी लागू होती है, क्योंकि सूफी संतों ने भी अपने मानने वालों के बीच में धर्म का भेदभाव नहीं रखा। सूफी संतों की दरगाह पे बसंत पंचमी, होली का त्यौहार, फाग इतने उत्साह से मनाया जाता है जिसकी कोई सीमा नहीं है। और इसीलिए आप देखेंगे कि भारत में कबीर, तुकाराम, नामदेव, नरसिंह मेहता को मानने वाले हज़ारों लोग मिल जाएंगे, लाखों लोग मिल जाएंगे। वैसे ही सूफी संतों की दरगाह पे जाने वाले, वो निज़ामुद्दीन औलिया की दरगाह हो या ख्वाजा गरीब नवाज की दरगाह हो या बहुत सारी दरगाहें जो पूरे देश में बिखरी हों, वहाँ जाकर मन्नत मानने वालों में हिंदू भी रहते हैं, मुसलमान भी रहते हैं। तो दोस्तों, ये आज जो नई प्रवृत्ति चालू हो रही है जिसमें शिरडी वाले sai baba का एक तो उदाहरण लिया गया है, उनको मुसलमान के नाम पर उनको अलग रखने की कोशिश की जा रही है, पर ये भारतीय परंपरा के विरोध में है। भारतीय परंपरा जो बात सिखाती है उसका मर्म, जैसे संत कबीर ने कहा, वैसे ही हमारे महाराष्ट्र के साने गुरुजी ने भी अपनी एक प्यारी बात प्रार्थना में रखा, जिसमें कहा उन्होंने, खरा तो एक ची धर्म जगाला प्रेम अर्पावे, यानी वही एक धर्म सच्चा है जो मानवता से प्रेम करना सिखाता है। तो हम आज स्पष्ट रूप से देख रहे हैं, एक तरफ से शिरडी वाले Sai baba हैं, कबीर हैं, तुकाराम हैं, नामदेव हैं, नरसी मेहता है, ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया हैं, गरीब नवाज हैं, और इतने सारी परंपराएं देश में बिखरी हुई हैं। और दूसरी तरफ धर्म के नाम पे राजनीति करने के लिए हिंदू धर्म को संकीर्णता के दायरे में बांधा जा रहा है, जहां ये यति जैसे महात्मा लोग वो मुसलमानों के खिलाफ और दूसरे धर्म के खिलाफ की बात करते हैं, जबकि धर्म में नफरत की कोई जगह नहीं होती है। धर्म के मूल्यों में तो केवल एक बात होती है, वो होता है पूरी मानवता से प्रेम। और ये ईसाई धर्म का लव दाई नेबर हो, हिंदू धर्म का वसुधैव कुटुम्बकम हो, या इस्लाम धर्म का अपने पड़ोसी को का ख्याल रखने की बात हो, सभी धर्मों के मर्म में प्रेम है, मानवता से प्रेम है। धर्म की सीमाओं के परे, जाति की सीमाओं के परे एक प्रेम की भावना है। और Sai baba ने अपने जीवन में इसी बात को सामने रखा। महाराष्ट्र में तो बहुत लोकप्रिय हैं, मुझे खुद कई बार विश्वास नहीं होता, मैं देखता हूँ लोग नंगे पांव पैदल दूर दूर से शिरडी जाते हैं और वो उनके लिए एक बहुत आध्यात्मिक अनुभव होता होगा, ऐसी मैं कल्पना करता हूँ। और ऐसे ही मेरे बहुत सारे करीबी रिश्तेदार हैं, दोस्त हैं, जो नियमित रूप से Sai baba के दर्शन करने जाते हैं। तो इसमें अब ये जो नई चीज़ें लाई जा रही हैं वो धर्म को संकीर्ण और रूढ़िवादी बनाने की परम चीज़ों को लाया जा रहा है, जो राजनीतिक उद्देश्य से किया जा रहा है। मेरी मान्यता है कि धर्म का उपयोग मनुष्य से मनुष्य में प्रेम पैदा करने के लिए होना चाहिए, और जहां धर्म का उपयोग एक राजनीति के लिए होता है वो हमारे लिए बहुत चिंता का विषय होना चाहिए। हमने इन बातों को अस्वीकार करना चाहिए। और जो हमारी महत्वपूर्ण परंपराएं हैं वो कश्मीर से नूरुद्दीन नूरानी, नुंद ऋषि लालदेड़ की हो, आसाम से शंकरदेव अजान पीर की हो, या केरल से, केरल का मैंने जो आपको उदाहरण बताया सबरीमाला, वावर और सेंट सेबास्टियन का हो, या जगह जगह पे बिखरी हुई ये चीज़ें हों, ये हमारे पूरे भारत में मिलती हैं। और मेरे ख्याल से यही हमारे भारत की एक खास विशेषता है, जिसको लेकर हमें अपने समाज को प्रेम से रखना है, मोहब्बत से रखना है, और इसी प्रेम मोहब्बत के आधार पे हमारे समाज का विकास हो सकता है। मेरी मान्यता है समाज में अगर प्रेम मोहब्बत नहीं होगी तो समाज का विकास होना बहुत मुश्किल है। तो मैं आपके साथ यही अपील करूंगा कि इस प्रकार की जो चीज़ें हैं उनसे बचकर जो लोगों की मान्यताएं हैं उन मान्यताओं में एक विचार, लोगों की मान्यताओं का आदर ये करना हमारी ज़रूरत है। पर हाँ, निश्चित रूप से अंधविश्वास के फंदे में हमें नहीं पड़ना। लोगों की लोगों की भावनाएं, लोगों का विश्वास, फेथ जहाँ तक है, अगर वो दूसरे लोगों को तकलीफ़ नहीं देता तो उसमें ज़रूर चलना चाहिए। और ये जैसे sai baba जैसे लोग जो अपने मूल्यों के कारण इतने लोकप्रिय हैं, उन sai baba जैसे लोगों को हमने पूरे आदर के साथ रखना चाहिए। मैं केवल sai baba की बात नहीं कर रहा, ऐसी परंपराएं देश में बहुत बिखरी हुई हैं और उन्हीं परंपराओं के आधार पे जो लोग चलते हैं उसके उसका हमको पूरा पूरा स्वागत करके अपने समाज में मजबूती, प्रेम, मोहब्बत और एकता लाने की कोशिश करना चाहिए। Thank you very much.